Hello guys and welcome to A2R motoride. तो आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ top 4 most fuel efficient bike of 125 cc, 125 cc की सबसे ज़्यादा Mileage देने वाली बाइक के चार लिस्ट आपको बताने वाला हूँ। तो गाइस वीडियो में बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल नोटिफिकेशन के ऑल ऑप्शन को क्लिक करो, इस वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन के ऑल ऑप्शन को क्लिक करें ताकि मेरे सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। नंबर चार पे आती है हीरो ब्रांड की तरफ से हीरो सुपर स्प्लेंडर एक्सटेक। यहाँ पर आपको आकर्षित डिज़ाइन दिया जाता है हीरो सुपर स्प्लेंडर एक्सटेक में। एलईडी हेडलाइट देखने को मिलती है आपको, डिजिटल मीटर मिलता है, ब्लूटूथ कनेक्शन भी देखने को मिलता है आपको। इसके अंदर आपको 125 सीसी का इंजन मिलेगा जो कि लगभग 10.8 पीएस की पावर देता है, लगभग 11 न्यूटन मीटर तक का टॉर्क देता है। टॉर्क भी अच्छा है और पावर भी अच्छी है। और यहाँ पर आपको Mileage मिलेगा अड़सठ के एम पी एल का, सिक्सटी एट के एम पी एल तक का Mileage निकालती है ये बाइक। और लगे हाथ प्राइसिंग की बात करूं तो सुपर स्प्लेंडर एक्सटेक की प्राइसिंग मिलती है आपको एक लाख ग्यारह हज़ार रुपये ऑन रोड डिस्क वेरिएंट में। अगर आप ड्रम वेरिएंट लेते हैं तो एक लाख सात हज़ार रुपये ऑन रोड मिलती है super Splendor Xtec from Hero brand. और नंबर थ्री की बात कर लेते हैं अपन, तो यहाँ पर नंबर तीन पर आती है होंडा की तरफ से होंडा शाइन 125, 125 सीसी की सबसे ज़्यादा बिकने वाली bike Honda Shine. Honda Shine लगभग 15 साल से मार्केट के अंदर है, 15 साल से भी ज़्यादा हो गए होंगे, लेकिन 125 सीसी कैटेगरी में इसका तहलका अलग ही लेवल पर है। और बात करें अपन लुक्स की, तो यहाँ पर आपको नॉर्मल सा डिज़ाइन मिलता है, अच्छे ग्राफिक्स मिलते हैं और क्रोम का डिज़ाइन भी देखने को मिलता है। और 125 सीसी के हिसाब से होंडा शाइन आपको अच्छी मिलती है, कम्प्यूटर डिज़ाइन में आती है। और लगे हाथ अपन बात करें फीचर्स की, तो इसके अंदर आपको ज़्यादा कुछ फीचर्स नहीं मिलेंगे, कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम मिलेगा और फुल एनालॉग इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलता है। लगभग इसके अंदर आपको फीचर्स ना के बराबर मिलते हैं, मतलब जैसे कि यहाँ पर आपको गियर पोजीशन इंडिकेटर या फिर डिजिटल मीटर नहीं मिलेगा। और बात करें इंजन की, तो इंजन इसका मेन यूएसपी है। इसके इंजन की वजह से होंडा इंडियन मार्केट के अंदर टिका हुआ है। होंडा शाइन के अंदर आपको मिलता है 125 सीसी का air cooled single cylinder four stroke two valve engine, जो कि लगभग पावर निकालता है 10.7 पीएस की और टॉर्क निकालता है 10.8 न्यूटन मीटर का with 5 speed gear box. Engine की खासियत यह है कि इंजन बहुत ही ज़्यादा स्मूथ है, यहाँ पर आपको वाइब्रेशंस नहीं मिलते इसके इंजन से, और इसकी वजह से राइड क्वालिटी भी आपको अच्छी मिलती है और लॉन्ग राइड्स में बाइक बहुत ही बढ़िया महसूस कराती है राइडर को। तो यहाँ पर क्या है, 125 सीसी में अगर आपको लॉन्ग राइड के लिए बाइक लेनी हो तो एस पी वन ट्वेंटी फाइव और शाइन 125 एक अच्छा ऑप्शन है। और यहाँ पर लगे हाथ अपन Mileage की बात करें तो लगभग ये 70 तक का भी Mileage निकाल के दे सकती है हाईवे पर, और सिटी में 60 से पैंसठ का। तो यहाँ पर क्या है, Mileage आपको बहुत ही बढ़िया मिलता है शाइन 125 में। अब बात कर लेते हैं नंबर दो की, तो यहाँ पर नंबर दो पर आती है T V S Raider 125। T V S Raider 125 125 CC category में एक स्पोर्ट्स बाइक वाला फील देती है, क्योंकि यहाँ पर नेकेड स्पोर्ट डिज़ाइन मिलता है आपको टी वी एस रेडर 125 का। येलो कलर तो बहुत ही बढ़िया लगता है टी वी एस रेडर 125 का। यहाँ पर आपको डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज और डिफरेंट डिफरेंट कलर्स मिलते हैं टी वी एस रेडर में, और टी वी एस रेडर बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव डिज़ाइन के साथ आती है।
नेकेड स्पोर्ट डिज़ाइन है टीवीएस रेडर का। आपको एलईडी हेडलाइट मिलती है, फीचर्स बहुत ही बढ़िया है टीवीएस रेडर के अंदर। टीवीएस रेडर में आपको देखने को मिलता है फुल डिजिटल मीटर, और अगर आपको प्रीमियम वेरिएंट चाहिए तो आपको टीएफटी डिस्प्ले भी मिलेगा टीवीएस रेडर के अंदर। और यहाँ पर अभी तक एबीएस ऑफर नहीं किया गया, लेकिन यहाँ पर आपको डिस्क ब्रेक मिलता है सामने टीवीएस रेडर के अंदर। इंजन की बात करें तो टीवीएस रेडर में आपको 125 सीसी का इंजन मिलता है, जो कि लगभग 11.4 पीएस की पावर देता है और 11.2 न्यूटन मीटर का टॉर्क देता है। और यहाँ पर Mileage आपको 67 टू 68 और 70 तक का भी Mileage निकाल के देता है टीवीएस रेडर का इंजन। इंजन के अंदर बुरी बात यह है कि इसके अंदर किक नहीं आता, बाकी आपको फीचर्स अच्छे मिलते हैं टीवीएस रेडर में, कंफर्ट लेवल अच्छा मिलता है। और यहाँ पर इसकी प्राइसिंग एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये मिलती है ऑन रोड, जो कि मोस्ट एक्सपेंसिव बाइक है 125 सीसी कैटेगरी की, इसलिए ये नंबर दो पे आती है। और नंबर वन पोजीशन की बात करें तो यहाँ पर नंबर वन पोजीशन पर आती है, आपने गेस कर लिया होगा, होंडा की एस पी वन ट्वेंटी फाइव, एक सौ पच्चीस सीसी की best selling bike from Honda. S P one twenty five आपको लुक्स में बहुत ही बढ़िया मिलती है। यहाँ पर आपको पाँच से छः कलर ऑप्शंस मिलते हैं और इसके अंदर स्पोर्ट्स एडिशन एक अलग आता है और ग्राफिक्स भी आपको बढ़िया मिलते हैं एस पी वन ट्वेंटी फाइव के ऊपर। फ्रंट में आपको एलईडी हेडलाइट दी जाती है एज एन फीचर और फुल डिजिटल मीटर मिलता है। अगर आपको शाइन 125 पसंद नहीं आती तो आप तीन चार हज़ार एक्स्ट्रा देकर एस पी वन ट्वेंटी फाइव खरीद सकते हैं। एस पी वन ट्वेंटी फाइव में आपको बढ़िया फीचर्स मिलते हैं, जैसे कि full digital meter, disc brake और एलईडी हेडलाइट, जो कि शाइन के अंदर नहीं आते। अब यहाँ बात करें अपन इंजन की, तो यहाँ पर एस पी वन ट्वेंटी फाइव में आपको सेम शाइन 125 जैसा इंजन मिलता है, जो कि लगभग देखने को मिलता है 125 सीसी का इंजन और पावर निकालता है 10.8 पीएस की, टॉर्क निकालता है 10.9 न्यूटन मीटर का विद 5 स्पीड गियर बॉक्स। इसका इंजन भी बहुत ही ज़्यादा स्मूथ रिफाइंड है। यहाँ पर आपको वाइब्रेशंस ना के बराबर मिलते हैं एस पी वन ट्वेंटी फाइव के इंजन में। और इंजन की खास बात यह है कि ये लगभग 70 तक का Mileage निकाल के देता है हाईवे पर और सिटी में पैंसठ तक का Mileage. तो आपको Mileage बहुत ही बढ़िया मिलता है एस पी वन ट्वेंटी फाइव के इंजन से। साथ ही साथ प्राइसिंग की बात करें तो प्राइसिंग आपको लगभग एक लाख तेरह हज़ार रुपये देखने को मिलती है disc variant of S P one twenty five. अगर आप ड्रम वेरिएंट लेते हैं तो एक लाख आठ हज़ार रुपये में आपको देखने को मिल जाता है एस पी वन ट्वेंटी फाइव का ड्रम वेरिएंट, जो कि शाइन वन ट्वेंटी फाइव के प्राइसिंग के बहुत ज़्यादा करीब है और अपनी टी वी एस रेडर से सस्ता आता है। तो यहाँ पर नंबर वन पे ये बाइक इसलिए आती है क्योंकि ये बाइक के अंदर आपको प्राइस बहुत ही ज़्यादा कम मिलती है और साथ ही साथ फीचर्स भी मिलते हैं, बढ़िया लुक्स भी मिलती है, इसलिए ये नंबर वन पे चली जाती है और most fuel efficient 125 cc bike बन जाती है एस पी वन ट्वेंटी फाइव। तो गाइस आज के वीडियो में मैंने आपको top four most fuel efficient bike of 125 cc category बताया। आपको वीडियो कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में बताना। ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल नोटिफिकेशन के ऑल ऑप्शन को क्लिक करो, इस वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। आज के वीडियो में इतना ही, चलता हूँ, गुड बाय गाइस।